अस्सलाम वालेकुम dear viewers, welcome back to my channel. जी व्यूवर्स, आज हम बात करने जा रहे हैं Japan के टूरिस्ट वीज़ा पे। Japan ने ना सिर्फ टूरिस्ट वीज़ा Pakistan के लिए ओपन कर दिया है बल्कि इसको बिल्कुल फ्री भी कर दिया है। There is no application fee, visa fee for applying Japan tourist visa. And on top of it viewers, आपको अब appointment की भी कोई ज़रूरत नहीं है। जिस तरह के आजकल काफ़ी यूरोपियन कंट्रीज़ में appointment के प्रॉब्लम्स चल रहे हैं और लोगों को उस तरह से अपॉइंटमेंट्स नहीं मिल पा रही, तो Japan का टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करने के लिए आपने जस्ट अपनी फ़ाइल प्रिपेयर करनी है और वो लेके embassy में उसको सबमिट करने के लिए चले जाना है विदाउट एनी फ़ी। सो इस वीडियो में व्यूवर्स मैं आपको बता ये रहा हूँ कि एक्चुअली आप किस तरह से ये वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। सो व्यूवर्स, अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, so well this is the very best time to do so. So viewers, आते हैं आज के टॉपिक पे। देखें व्यूवर्स, Japan वो बहुत एक मॉडर्न कंट्री है और टेक्निकली बहुत साउंड है। लाइक जो टेक्नोलॉजी है Japan और Germany, they are like on top of the line. यहाँ की टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया में मशहूर है। इकॉनमी बहुत स्ट्रांग है, वेज रेट बहुत ज़्यादा है। इवन कि जो वेटर्स हैं या जो लोग फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, so the the wage starts from Pakistani चार से पाँच लाख मंथली। तो वेज रेट के लिहाज से Japan बहुत बेहतरीन कंट्री है। आल्दो थोड़ी सा महंगाई ज़रूर है Japan में, बट यह कि उसी तरह से वहाँ पे फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल। तो अब बात करते हैं कि आपको documents क्या चाहिए। तो व्यूवर्स, इस वीज़ा में आपको travel इंश्योरेंस की भी ज़रूरत नहीं है। आ, आपको चाहिए travel itinerary, hotel booking, tour plan, covering letter और वीज़ा फॉर्म। अब आपका जो travel प्लान है that has to be you know very detailed. उसमें आप डिटेल से बता रहे होंगे कि आप कितने दिन के लिए विज़िट करना चाह रहे हैं और किस दिन कहाँ कहाँ पे आप स्टे कर रहे होंगे और आपके होटल से वहाँ का डिस्टेंस कितना है। सो ये वाली सारी डिटेल उसमें होनी चाहिए। और इन सारे documents में व्यूवर्स, एक ऐसा डॉक्यूमेंट कि जिसकी बेसिस पे आपका वीज़ा की डिसीजन होगी, क्योंकि व्यूवर्स इसमें उस तरह से appointment नहीं है और ना ही उस तरह से आपका कोई इंटरव्यू है। सो, जो सबसे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है आपकी पूरी फाइल में, दैट्स योर कवरिंग लेटर। उसमें आपके सर्कमस्टांसेस डिटेल से मेंशन होने चाहिए। उसमें आपके आने की और जाने की इंटेंशन, आपके अब फैमिली बैकग्राउंड, आपका फाइनेंशियल बैकग्राउंड, ये सारी चीज़ें डिटेल से, जितना बेहतर व्यूवर्स आपका कवरिंग लेटर होगा उतना ही ज़्यादा आपके चांसेस होंगे Japan का टूरिस्ट वीज़ा लेने के लिए।
इन documents में बाय द वे हम भी आपको असिस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो व्यूवर्स आपको डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे उसमें आपके पासपोर्ट्स, आपके जितने प्रीवियस पासपोर्ट्स भी हैं वो सारे आप अपने साथ लेके जा रहे होंगे, ठीक है। और उसके बाद उसकी पिक्चर पेज की कॉपी और जितने भी वीज़ा स्टिकर्स हैं उनकी एक एक कॉपी आप अपने साथ रखेंगे। आप अपने साथ अपना C N I C original और उसकी एक कॉपी लेके जा रहे होंगे। इसके बाद आप अगर जॉब करते हैं तो आपका कोई भी एम्प्लॉयमेंट लेटर, ऑफ़र लेटर, इस तरह का कोई भी लेटर आपका आप, आपके डॉक्यूमेंट में वो होगा। प्लस आपका एन ओ सी, लाइक आपने नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट अपने एम्प्लॉयर से लेना है उन्हीं डेट्स का जिसमें आपका इंटेंडेड स्टे होगा Japan में। उसके साथ व्यूवर्स आपने तीन सैलरी स्लिप्स जो हैं वो साथ लगानी है। अगर आप बिज़नेस करते हैं तो बिज़नेस का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आपने चैम्बर के आप मेंबर हैं तो उसका लेटर होना चाहिए। उसके बाद आपकी कम से कम दो रिटर्न्स जो है लास्ट टैक्स रिटर्न्स वो होनी चाहिए। और टैक्स रिटर्न्स में व्यूवर्स आपने जितने भी अपने एसेट शो किए होंगे उन एसेट्स के documents की कॉपीज़ भी आप अपनी फ़ाइल के साथ ज़रूर लगाइएगा। इसके बाद व्यूवर्स जो आपको पिक्चर चाहिए होगी वो वाइट बैकग्राउंड में टू बाई टू साइज़ की, जो यूएस का वीज़ा अप्लाई करने के लिए चाहिए होती है उस साइज़ की, टू बाई टू साइज़ की वाइट बैकग्राउंड के अंदर आपको पिक्चर चाहिए होगी। सो व्यूवर्स आपने अब ये documents लेके तो जो embassy का टाइम है that's nine A M to eleven A M, आपने नौ बजे से ग्यारह बजे के दरमियान में embassy में पहुंच जाना है, ठीक है। और वहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट जो हैं सबमिट होंगे, आपसे कोई पैसे नहीं लिए जाएंगे। वंस व्यूअर जब आप डॉक्यूमेंट सबमिट कर देते हैं अपने तो उसके within three to six days आपका डिसीजन आ जाएगा, आपको embassy से कॉल आ जाएगी कि आके अपने पासपोर्ट और documents वापस ले जाएं। और वापसी का टाइम जो है वो जो two thirty to three thirty P M है। सो व्यूअर्स ये थी मेरी आज की video. I hope you would have like it. So viewers till my next video, अल्लाह हाफिज़।